नमस्कार में गुप्तेश्वर पैंडे डीजीपी विहार करोना खतम नहीं हुआ अनलॉक टू का मतलब यह नहीं कि करोना खतम हुआ रात में दस बजे के बाद सुबा पांच बजे तक अभी भी करफू है जान बचाना है पूरी दुनिया तबाह हो गई अमेरिका ढ़ा गया इंग्लेंड ढगया जर्मनी इटली चाइना बड़े बड़े देश ध्रस्त हो गए हिंदुस्तान एक सो तीस करोड की आबादी वाला देश बारह कोड़ा के लिए वियार में रोज बढ़ता जा रहा है पर सुत पोने तीन सो लोग हो गए पॉजेटिव जान बचाने का ए हमेशा मुँपर लगा के रखें गमची से मुँँनाक को ढख तीन ही जगा है जहां से करोणा गुस्ता है दोनों नाक का छेद और मुँख तीन को हमेशा ढख कर रखेंगे करोणा से पीडित होने की संभावना बहुत कम है और भीड में तो बिलकुल नहीं साधी ब्याह मे देख रहे हैं लोग सेकड़ों की संख्या में पाली में क्या हुआ एक सो लोग पोजेटिव करोना एक साधी में हजारों लोग को फैला देंगे भीड में तो जाना ही नहीं है और बड़े दुख की बात है इसी कारण देखें इद की नमाज घर में हुई सारी मस्जिदें बंद हो गई सारे मंदिर बंद हो गए खोला गया था लेकिन बाबा घाम का कामरियां वाला जल हम लोग नहीं चड़ा पाएंगे जला भी सेक नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसमें लाखों की भीड होती है और करोना जिस तरह से फैल रहा है लाखों आदमी की जान खत्रे में पड़तकती है इसलिए हाथ जोड़ करके निविदन करता हूं घर में भगवान सीव की आराधना करें अर्चना करें वो तो ओधरदानी है आपके मन के भाव को समझते हैं कामरिया जल नहीं चड़ाना है सारे मंदिर जहां जलार सेक होता है बंद रहेंगे और घृदय से सब्दा से भगवान सीव का स्मरन करें उनसे प्रत में करें कि करोना का संकट दूर हो घर में रहें बीड में जाया और हमेसा मुँ ढ़क करके रहें मास झरूरी है गमची से या मास से बिना मुहनाक ढखे बाहर नहीं निकलनाए हाट उसक्स तरा रखनाए भीड में तो जाना ही नहीं है अनवस्यक मुमिट भी नहीं करना एफ ही मिल बात को आप ध्यान में रखेंगा आप सबboard